हाई फेंड्स वेकम बैक टो माय चैनल आज मैं आप लोग के लिए लेकि आई हो सिंपल सा घरैलु नुसका और इसपे मैं यूजर करने वाली हो सिर्फ एक ही इंग्रीडियन सिर्फ जि अिक इंग्रीडियन से आपको मिलेगा एक ब्राइटनेस आपके फेस पे और यह आपके इस इंग्रीडियन से आप अपने चेहरे की कर सकते हैं, जो कि आप पाला जाके क्लीन अप कर वाते हैं, वही रिजल्ट आपको ये एक इंग्रीडियन देगा, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, लेकिन उससे पहले एक क्विक रमाइन कि अगर अभी तक आपने मेरे च मेरे फेस के लिए भी काफी अच्छी मानी जाते हैं, यहाँ पर मैंने दो बड़ी चम्मच उरत दाली हैं, और मैं इसे अच्छे से वाश कर लूँगी, वाश करने के बाद आप इसमें थोड़ा सा पानी और डालिए और इसे भीगोने दीजिए, ओवरनाइट रख सकते है या फिर 3-4 गंटे भी काफी हैं, अच्छी से सोखने के बाद देखिए बिल्कुल फूल चुके हैं, और अब हम इसे मिक्सी में पीस लेंगे, जब आप मिक्सी में पीसे तो दिहान रखिए इसको बिल्कुल बारिक और महीम पीसना है, दाने बिल्कुल नहों इसमें, तो म हमारे रेमेडी बिल्कुल रेडी है, कितनी जल्दी रेडी हो गई, और इसे यूज़ करने के लिए आप इसे अपने पूरे फेस पहची से लगाईए, और उसके बाद अपनी उंगलियों से, जो उंगली की टिप्स होती हैं, उनसे अपने फेस की मसाज करिए, कम से कम 15 मिन के लिए, मसाज करने के बाद आप थोड़ा सा और इसे अपने पूरे फेस पहची से लगाई, बिल्कुल मोटा मोटा, और उसके बाद 20-25 मिनिट के लिए इसे ऐसे ही चोड़ देजिए, 20-25 मिनिट के बाद अपने फेस पहची से वाटर लगा के, फेस को मसाज करते हुए, अपने फेस को अच्छे से पानी से वाश कर लेजिए, वाश करने के बाद आप नोटिस करेंगे कि आपके चेहरे पे तुरंद ब्राइटनस अनसर आएगी, साथी साथ आपकी स्किन बिल्कुल अंदर से डीप क्लीन हो चुकी होगी, जिस तरीके से क्लीन अप करने के बाद हमारा फेस दिखता है, इस रेमेडी को आप हफ़ते में एक या दो बार जरू यूज़ करिएगा, और आपकी स्किन को काफी क्लीन करेगा, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, और तेखिए कितना सिंपल है इसे बनाना, तो जरू ट्राइ करिए इस रेमेडी को और मुझे बताईए कमेंट सेक्षन में आपको यह कैसी लगी, अकर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो इस वीडियो को लाइक जरू करिए, साथी साथ जाने से पहले मेरे चैरों को सब्सक्राइब करना ना भूले, मिलती हूँ अगले वीडियो में, बाबाई